हेलो एवरीवन, आज मैं आपको Sourav Ganguly Cricket Academy के बारे में बताने जा रहा हूं। तो गाइस मैं आपको बताऊंगा इस cricket एकेडमी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन कि क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं इस cricket एकेडमी में, कितनी एडमिशन फीस है और कौन सी एज ग्रुप के प्लेयर इस cricket एकेडमी में एडमिशन करा सकते हैं। और गाइस मैं एक और इम्पॉर्टेंट बात आपको बताऊंगा Sourav Ganguly Cricket Academy के बारे में। तो गाइस आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना बिना स्किप किए हुए। और गाइस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और गाइस बेल आइकॉन जरूर दबा देना। तो गाइस जैसे कि आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि ये cricket एकेडमी Sourav Ganguly जी की है। और गाइस ये cricket एकेडमी कोलकाता में है और एड्रेस डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और गाइस अब बात कर लेते हैं कि क्या-क्या फैसिलिटीज हैं Sourav Ganguly Cricket Academy में। तो गाइस सबसे पहले जो फैसिलिटीज है वो है कि इस cricket एकेडमी में अलग-अलग तरह की पिचेस है, यानी कि आपको प्रैक्टिस करने का ज़्यादा मौका मिलेगा अलग-अलग तरह की पिचेस पे। और गाइस इसके बाद Sourav Ganguly Cricket Academy में बीसीसीआई लेवल के कोचेस हैं, यानी कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस cricket एकेडमी में। और गाइस इसके बाद जो फैसिलिटीज़ है Sourav Ganguly Cricket Academy में वो ये है कि आपको हफ्ते में एक या दो मैचेस खेलने को मिलेंगे, यानी कि आपकी मैचेस की भी प्रैक्टिस इस cricket एकेडमी में हो जाएगी। तो गाइस इस फैसिलिटीज़ के लिए एक लाइक तो बनता है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं कि Sourav Ganguly Cricket Academy में एडमिशन कैसे होगा, कौन सी एज ग्रुप के प्लेयर इस cricket एकेडमी में एडमिशन करवा सकते हैं और इस cricket एकेडमी की फीस कितनी है। तो guys Sourav Ganguly Cricket Academy में 5 साल से लेकर 25 साल तक के कोई भी प्लेयर एडमिशन करा सकते हैं। तो गाइस इंपॉर्टेंट बात ये है Sourav Ganguly Cricket Academy के बारे में कि आपको यहाँ पर एडमिशन कराने के लिए कोई भी ट्रायल नहीं देना पड़ता, आपको सिर्फ फीस पे करनी है और आपका एडमिशन यहाँ पर हो जाएगा। क्योंकि ज़्यादातर cricket एकेडमी में ये होता है कि आपको पहले ट्रायल देना पड़ता है, लेकिन Sourav Ganguly Cricket Academy में ऐसा नहीं है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं कि Sourav Ganguly Cricket Academy की फीस कितनी है। तो गाइस रजिस्ट्रेशन फीस आपकी लगेगी तैंतीस सौ रुपया, ये सिर्फ एक बार ही ली जाएगी रजिस्ट्रेशन फीस, और उसके बाद मंथली जो फीस है वो है तेरह सौ रुपये। तो गाइस ये थी इंपॉर्टेंट बातें Sourav Ganguly Cricket Academy के बारे में। तो गाइस अगर आप भी बंगाल में या कोलकाता में रहते हो तो आप इस cricket एकेडमी में अपना एडमिशन करवा सकते हैं। तो गाइस आपका सौरव गांगुली के बारे में और उनकी इस cricket एकेडमी के बारे में क्या कहना है कमेंट जरूर कीजिएगा।